हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का Way2BHU channel में। आज हम लोग देखेंगे पेपर थर्ड एजुकेशन दो जून नवंबर 2017 का पेपर। तो हम लोगों ने पार्ट फर्स्ट में 40 क्वेश्चन कर लिए हैं, अब आगे देखते हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। अभिकथन ए, एक प्रयोगात्मक अभिकल्प में बाह्य चरों को नियंत्रण रखने हेतु यादृच्छिक रूप से प्रयोज्यों को रखना सुमेलन की विधि से बेहतर है। तर्क, सुमेलन प्रतिदर्श के आकार को कम कर देता है। तो इसमें जो है सही ऑप्शन है वो दूसरा माना गया है कि ए सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से शिक्षा के किन उद्देश्यों का सुमेलन प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण द्वारा प्राप्य है? तो इसमें से जो सही ऑप्शन माना गया है ए, शिक्षा में शैक्षिक अवसरों की समानता, फिर बी, प्रबुद्ध एवं मानवीय समाज का विकास, और डी, मानव संसाधन विकास के में शिक्षा के अभिकरण के रूप में। तो इसका ऑप्शन फोर्थ सही माना गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 42, प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण हेतु निम्नलिखित में से विशेष उपायों की पहचान कीजिए, उत्तर हेतु सही कूट चुनें। तो इसमें से जो सही कूट माना गया है वो है ए, मध्यान्ह भोजन, बी, निःशुल्क पुस्तकें एवं पोशाक, डी, सर्वशिक्षा अभियान और ई, कस्तूरबा गांधी विद्यालय। अगला क्वेश्चन है 43, किस पर बल देना व्यावसायिक शिक्षा का उद्देश्य है? तो यहाँ पे विद्यालय स्तर, स्तर के विद्यार्थियों का उपयोगी एवं वृत्तिक कुशलताओं के लिए प्रशिक्षण, इसका ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है 44, पाठ्यक्रम विकास में निम्नलिखित देशों में से किसने में स्थानीय प्राधिकरणों की को सर्वाधिक महत्व दिया? तो ये यूएसए ज़्यादा महत्व देता है, तो ऑप्शन इसका 4 सही हो जाएगा, इसका ऑप्शन 4 सही हो जाएगा। अगले पे चलते हैं हम लोग। अगला है दूरवर्ती शिक्षा की अवधारणा से तात्पर्य। तो दूरवर्ती शिक्षा में दूरी के नकारात्मक प्रभावों को कम करते हुए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देना है। अगला क्वेश्चन है 46, पाठ्यक्रम को विद्यालय में विद्यार्थी द्वारा अर्जित उन सभी अनुभवों का योग माना जाता है। इस दृष्टि में अनुभवों का कौन सा अधोलिखित संयोजन अनुरूप होगा? तो इसमें जो ऑप्शन माना गया है वो दूसरा सही माना गया है, जिसमें कि ए नियोजित एवं ज्ञात अनुभव, बी अनियोजित और अज्ञात अनुभव, और उसके अलावा सी पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं के आयोजन के समय प्राप्त अनुभव। अगला है 47, लोकतांत्रिक निर्णय लेने में निम्नलिखित में से पाठ्यक्रम के किस प्रतिमान में सर्वाधिक संभावना है? तो ये प्रशासनिक प्रतिमान में सर्वाधिक संभावना है। अगले पे चलते हैं 48 पर कि निम्नलिखित में से अगला है लोकतांत्रिक निर्णय लेने में में निम्नलिखित में से पाठ्यक्रम के किस प्रतिमान में सर्वाधिक संभावना है? तो यहाँ पे प्रशासनिक प्रतिमान सर्वाधिक संभावना है। अगला है 48, निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन पाठ्यक्रम के प्रणाली विश्लेषण प्रतिमान की विशेषताओं को बताता है? तो यहाँ पर जो सही माना गया है प्रणाली की उप प्रणालियाँ होती हैं और फिर उसके बाद है प्रणाली एवं इसकी उप प्रणालियाँ परस्पर अंतःक्रियात्मक होती हैं। फिर उसके बाद विविध उप प्रणालियों में आंतरिक तालमेल होता है और ई निर्गत की गुणवत्ता आगत की गुणवत्ता पर निर्भर हो करती है। तो ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है 49, निर्माणात्मक मूल्यांकन में होता है। तो निर्माणात्मक मूल्यांकन या फॉर्मेटिव में मूल्यांकन प्रक्रियाओं पर आधारित होता है। इसमें निरंतरता के आधार पर किया जाता है, जैसे कि आपका सेमेस्टर एग्जाम्स जो होते हैं या फिर सतत सी सी ई जो था वो इसी पर आधारित था। अगला क्वेश्चन है, अगला है पचासवां, किसी निष्पत्ति परीक्षण के प्रश्न कठिनाई का मान आमतौर पर निम्नांकित में से किस विधि द्वारा व्यक्त किया जाता है? तो इसमें से जो सही ऑप्शन है उन छात्रों के प्रतिशत जिन्होंने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। अगला है शिक्षा के सत्ता, शिक्षा में सत्तावादी प्रशासनिक प्रतिमान की विशेषताओं को व्यक्त करने वाले संयोजनों को चुनिए। तो इसमें से श्रम का विभाजन, विशिष्टीकरण, स्पष्ट अधिक्रम, इसके अलावा नियमों का समुच्चय एवं मानक संचालन विधियाँ। अगला है व्यवस्था के उपागम के विभिन्न चरणों का सही अनुक्रम निम्नांकित में से कौन सा है? तो यहाँ पे विश्लेषण, एनालिसिस, फिर प्लानिंग, प्रबंधन तथा निगरानी निगरानी और मूल्यांकन होगा। तो इसलिए ऑप्शन इसका पहला सही है। अगला है 53, प्रभावकारी नेतृत्व को प्रोत्साहित करने के लिए निम्नलिखित में से किस सिद्धांत की ज़्यादा क्षमता है? तो यहाँ पे रूपांतरणकारी सिद्धांत ज़्यादा प्रभावी है। अगला है 54, सार्थक संस्थागत नियोजन के लिए निम्नलिखित में से किन कारणों के समुच्चय पर ध्यान दिया जाना चाहिए? तो इसमें से ऑप्शन जो माना गया है निकटवर्ती इलाकों में बार बार आने वाली प्राकृतिक आपदाएं, इसके विद्यालय शिक्षकों की ज़रूरतें एवं आकांक्षाएं और आसपास के क्षेत्रों में बेरोजगार प्रशिक्षित स्नातकों की संख्या। तो इसलिए ऑप्शन इसका दूसरा सही है। अगला क्वेश्चन है 54 में 55, शैक्षिक प्रशासन पर्यवेक्षण का क्या उद्देश्य है? तो संस्था में एक सकारात्मक शिक्षण अधिगम परिवेश विकसित करना शैक्षिक पर्यवेक्षण का उद्देश्य है।
एक कक्षा अध्यापक द्वारा छात्रों की योग्यता तथा कमजोरी जानने के लिए एक विषय वस्तु आधारित परीक्षण कहलाता है। तो ये डायग्नोस्टिक टेस्ट या निदानात्मक परीक्षण कहलाता है। अगला है कि नीचे दी गई दो सूचियों को सुमेलित कीजिए। इसमें फर्स्ट और जो सेकंड सूची को जोड़ना है तो इसमें से पद का प्रकार, लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्नों का संबंध जो अन्य रूप से याद की गई सूचनाओं को मापता है। उसके अलावा फिर विवेचनात्मक अभ्यास, इसमें किसी भी क्षेत्र में बड़ी संख्या में तथ्यात्मक जानकारी को मापने के लिए संभावना मुहैया कराता है। इस, इस निष्पादन का निष्पादन आधारित परीक्षण सी सी का संबंध जो होता है वो पहले से छात्रों को छात्रों को कार्य में वास्तविक रूप से संलग्न होकर छात्रों को कौशल हेतु पथ प्रदर्शन करना। डी सुमेलन अभ्यास, इसका संबंध जो होता है अपेक्षाकृत कम समय में बड़ी मात्रा में संबंध तथ्यात्मक सामग्री का आकलन, इसलिए इसका ऑप्शन दूसरा सही माना गया है। अगला क्वेश्चन है कि माइनस वन पॉइंट फाइव के जेड प्राप्तांक का टी प्राप्तांक में रूपांतरण होगा। तो यहाँ पे ये जो है वो थर्टी फाइव माना जाएगा क्योंकि पचास इसका मीन होता है और उसके बाद दस एच डी, तो इसको इंटू करने पे पैंतीस आएगा, तो इसलिए ये चौथा सही है। अगला क्वेश्चन है, सूची में दिए गए विश्वसनीयता के प्रकारों की सूची में दी गई आकलन विधियों के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे जो है वो आंतरिक संगति का संबंध जो है हाफ या अर्ध विभाजन टेस्ट से होता है। तार्किक तुल्यता का संबंध समांतर रूप से विधि से होता है। स्थिरता का संबंध परीक्षण पुनः परीक्षण टेस्ट रीटेस्ट से होता है। जब सामान्य वक्र पर ग्रेडिंग की जाए तो उच्च ग्रेड की अनुपात को निम्न ग्रेडों की समतुल्य अनुपात द्वारा संतुलित किया जाता है। इस प्रकार को क्या कहते हैं? तो इस प्रकार को सापेक्ष ग्रेडिंग कहते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किन निर्णयात्मक पदों में शिक्षण के विभिन्न प्रकारताएं जैसे अनुदेशन, अनुकूलन तथा प्रशिक्षण एवं शिक्षण में अंतर्निर्भरता कर अंतर्निर्भर करता है? तो ये बुद्धि का परीक्षण इससे संबंधित होता है। अगला क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए कथनों की सूची में उनकी पहचान कीजिए जो शिक्षा तकनीकी के उद्देश्यों तथा प्रभाव का सर्वाधिक उपयुक्त उदाहरण है। तो इसका संबंध जो होता है वो होता है कि ईटी शिक्षक का स्थानापन्न होने के बजाय एक अनुपूरक है और ईटी का उद्देश्य अधिगम, एजुकेशन टेक्नोलॉजी का उद्देश्य अधिगम की उपलब्धियों को इष्टतम करना है। इसके अलावा एजुकेशन टेक्नोलॉजी में बहुमाध्यम दृष्टिकोण का उपयोग अधिगम, अभिगम विशेषताओं को निर्मित करने के लिए किया जाता है। तो इसका ऑप्शन तीसरा सही माना गया है। अगले पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री, शैक्षणिक संप्रेषण की सीमा क्या है? तो शैक्षणिक संप्रेषण की ग्रहण करने की ध्यानावधि इसकी सीमा है। जैसे हमारा जो टाइम स्पैन होता है किसी चीज़ पे कंसंट्रेशन का, वो बहुत कम होता है। जैसे बच्चा कुछ सोचते जैसे एक दो मिनट ही या कुछ ही समय तक ध्यान केंद्रित कर पाता है विषय वस्तु पर। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी फोर, नीचे दिए गए सेट को मिलान करना है। तो अभिक्रमित का प्रकार, अभिक्रमित प्रकार अनु और अनुदेशात्मक विशेषताएं। तो रेखी वाल, रेखी का संबंध जो होता है वो प्राथमिक लेपन और अनुबोधन के साथ लघु सोपान प्रस्तुतिकरण। रेखी में क्या होता है, छोटे छोटे पदों से के साथ शिक्षा दी जाती है, इसलिए इसका संबंध तीसरे सोर्स से जाएगा। उसके अलावा बी का संबंध साखी जो होता है वो उसका संबंध, साखी का संबंध जो होता है वो होता है त्रुटि समाधान से संबंधित साखी का संबंध। इसके अलावा रेखी का तीसरे से, बी का दूसरे चौथे से, अब श्रृंखलित या फिर जो चेनिंग होती है उसमें रेट्रोगॉमी जो होता है वो मैथमेटिक्स से संबंधित होता है। काई का संबंध सॉफ्टवेयर से होता है। तो इस तरीके से इसका पहला सही है। अगला क्वेश्चन पे जाते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं फोर सिक्सटी फाइव, शिक्षण व्यवहार को परिष्कृत करने में निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक शिक्षार्थी आदान प्रदान पर बल देता है जिसकी परिणति प्रभाव पद्धतियों में होती है? तो इसका नेड फ्लैंडर की व्यवस्थित प्रेक्षण विधि में होता है। अगले पे चलते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, भारत सरकार ने विभिन्न वर्षों के दौरान निःशक्त व्यक्तियों की चार विशेष संविधियाँ अधिनियमित की हैं। सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि पी डब्ल्यू डी एक्ट जो आया था वो नाइनटीन नाइन्टी फाइव में आया था। इसके बाद इसके बाद जो है वो सबसे पहले शुरू से करते हैं। उन्नीस सौ सत्तासी का संबंध जो होता है मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम से होता है। और फिर आर सी आई का संबंध जो होता है नाइनटीन नाइन्टी टू में ये इस्टेब्लिश हुआ था। उन्नीस सौ पंचानवे में पी डब्ल्यू डी एक्ट आया था। और इसके बाद स्वलीनता प्र, प्र, प्रमस्तिष्कीय अंगघात, मानसिक मंदन और बहुनिशक्तता से पीड़ित व्यक्तियों हेतु राष्ट्रीय न्यास अधिनियम National Trust for Welfare of Persons with Autism, Cerebral Palsy, Mental Retardation and Multiple Disability Act जो है वो 1999 में आया था। अगले क्वेश्चन पे हम लोग, इसलिए इसका ऑप्शन जो है पहला सही माना गया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं 67, किसी व्यक्ति को वैधानिक रूप से दृष्टिहीन तब माना जाएगा जब जब उसकी चाक्षुषता स्पष्टता हो, मतलब कि वो 200 स्नेलन से कम हो और प्लस दो बीस फीट से वो उसकी जो दूर दृष्टि का लेवल हो वो 20 तक हो, तब ये माना जाएगा, इसलिए इसका ऑप्शन दूसरा सही है। मिर्गी एक प्रकार की है, तो क्या है ये स्नायविक क्षतिग्रस्तता है। अगला है मस्कुलर डिस्ट्रॉफी एमडी का संबंध है, तो वो तंत्रिका पेशी रोग है जिसमें मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में नहीं है? तो ये सृजनात्मकता पुनः प्रस्तुति जो है वो प्रतिभाशाली से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है अध्यापक शिक्षा में क्रमिक सुधार हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निम्न में से कौन से कथन उठाए गए हैं? तो इसमें से जो उठाए गए हैं विभिन्न स्तरों पर अध्यापक पाठ्यक्रम को अद्यतन करना है, विभिन्न संसाधनों के रूप में अकादमिक सहायता का संवर्धन करना है, अध्यापक शिक्षा की सावधिक निगरानी करनी है, परावर्त और इसके अलावा देश में मांग और आपूर्ति के बीच औचित्य स्थापन करना है। तो इसलिए इसका ऑप्शन दूसरा सही माना गया है। अगला क्वेश्चन है अध्यापक शिक्षा पाठ्यक्रम में प्रयोगात्मक क्रियान्वयन वित्त निम्नलिखित में से जोर देते हुए क्रियान्वित की जानी चाहिए। तो यहाँ पे वृत्ति क्षमता सक्षमता फोर्थ ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, इंटर्नशिप बीएड पाठ्यचर्या का अनिवार्य हिस्सा है क्योंकि यह मुहैया कराता है। तो ये बच्चों में स्कूल आधारित गतिविधियों में कुल भागीदारी को मुहैया कराता है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, बीएड पाठ्यक्रम की अवधि एक वर्ष से बढ़ाकर दो वर्ष करने की अनेक तर्क दिए गए, उन तर्कों को चिन्हित कीजिए जो इसके पक्ष में है। तो इसमें से जो माना गया है कि अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम में अपेक्षाकृत अधिक अवधि होने से और शिक्षण व्यवहार अर्जित करने में समग्र दृष्टिकोण हेतु गुंजाइश होती है। इसके अलावा बढ़ी हुई अवधि से कार्यक्रम के विभिन्न स्तरों सैद्धांतिक और व्यवहारिक तथा अंतःक्रियात्मक अनुभव प्राप्त करने का अवसर प्राप्त होता है। इसके अलावा डी इससे शिक्षक और अधिगम के क्षेत्र को व्यवहारिक परिस्थितियों के साथ सैद्धांतिक ज्ञान के समेकन का अवसर प्राप्त होता है। और एफ जो है इससे अधिक अनुभव अनुभव आधारित अधिगम परिस्थितियों के लिए पर्याप्त अवसर मिल जाता है। तो ऑप्शन दूसरा सही माना गया है। अगला क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य एक अध्यापक शिक्षा के प्रभावशाली कार्यक्रम द्वारा ऐसी प्रवीणता तथा क्षमता को विकसित करेगा जो अध्यापक को सतर्कता प्रदान करेगा? तो इसका ऑप्शन जो है वो तीसरा माना गया है। ए शिक्षण अधिगम परिस्थितियों को अभिकल्पित करने की दक्षता, बी ज्ञान के उन्नयन की आतुरता, डी कक्षा में वह अंतर्वैयक्तिक संबंधों का अवबोध और ई अधिगम व्यवहारों को व्यवस्थित संयमित मूल्यांकित करने संबंधी गुणात्मक निर्णयों के लेने की क्षमता। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पेपर में। धन्यवाद।